आप सभी को नमस्कार, आदाब।
नमस्कार भाई।
एक शेर नज़र कर रहा हूँ, आप लोगों की समाप्त फरमाए। कितना हसीन ख्वाब सच हो नहीं सकता,
हम्म, कितना हसीन ख्वाब,
कितना हसीन ख्वाब सच हो नहीं सकता, तू सिर्फ मेरा हो जाए ये हो नहीं सकता।
वाह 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 वाह।
कितना हसीन ख्वाब सच हो नहीं सकता, तू सिर्फ मेरा हो जाए ये हो नहीं सकता।
तू सिर्फ मेरा
कि रफ्ता रफ्ता निकाल रहा हूँ उसे ख्वाबों से अपने, कि रफ्ता रफ्ता निकाल रहा हूँ उसे ख्वाबों से अपने, एकदम से तो कोई किसी को ऐसे निकाल नहीं सकता।
हम्म, रफ्ता रफ्ता, वाह वाह वाह।
एक शेर और, एक शेर और है कि आप नजर करते हैं कि कि लब पे रुकी रही वो बात जिंदगी भर,
लब पे रुकी रही,
लब पे रुकी रही वो बात जिंदगी भर, एक खाली मकान सा तन्हा रहा मैं जिंदगी भर।
वाह।
तेरे हाथों सुलझनी थी ये गांठ जिंदगी की,
तेरे हाथों सुलझनी थी
तेरे हाथों सुलझनी थी ये गांठ जिंदगी की, यूं ही उलझा रहा इंतज़ार में जिंदगी भर।
गांठ जिंदगी की। वाह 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 वाह, बहुत
एक अभी सेवेंटी सिक्स इंडिपेंडेंस डे है, तो मुझे लगता है कि अभी भी कुछ समाज में कुछ सुधार की ज़रूरत है। तो मैंने ये व्यक्तिगत, व्यक्तिगत पो-, अपनी poetry है, किसी की फीलिंग्स कास्ट रिलीजन किसी के लेकर नहीं है, तो मेरा व्यक्तिगत विचार है, किसी को हार्म करने का वो नहीं है।
बहुत ज़रूरत है।
तो यह है कि, कि मैंने अपने समाज की इस बर्बरता को देखा है, मैंने अपनों की लाशों को सड़ते हुए देखा है।
वाह
याद करें हज़ारों पुराना साल, पुराना स्वर्णिम इतिहास और ज्ञान, जिसमें हमने दिए जातिवाद, सती और बाल विवाह जैसे सामाजिक वरदान। प्यास का धर्म क्या है, प्यास का धर्म क्या है, पानी की जात क्या है, इन नल कूपों पे ताला लगाना तो हमने ही तो सिखाया है। क्यों पश्चिमी सभ्यता को माने हम, क्यों पश्चिमी सभ्यता को माने हम, अपनी लाज शर्म क्यों गंवाएं हम, पर सीने ढकने का अधिकार तो बस ऊंचे तबकों की माओं को है।
वाह, सभ्यताओं को माने, क्या बात है, क्या बात,
बीच में एक रूल, मतलब प-, पहले एक रूल हुआ करता था जिसमें कि जो दलित वुमेन्स थी उनको अपना सीना ढकने का अधिकार नहीं था। तो एक वुमन थी, उसने अपना हाँ ब्रेस्ट टैक्स होता था, एक ने काट के she dead, उसके बाद ही हटाया गया। तो उस पर लिखा है, पसीने ढकने का अधिकार तो बस ऊंचे तबके की माओं को है, ये सवाल का अर्थ क्या है जो इसे पूछने की जहमत उठाएं हम। क्या मनु का ज्ञान ही सर्वोत्तम ज्ञान है, क्या मनु का,
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया,
क्या मनु का ज्ञान ही सर्वोत्तम ज्ञान है? एक दलित के, एक गरीब दलित के कानों में पिघला हुआ शीशा डालना हमारी संस्कृति और उसका अभिमान है। हमारे, हमें संस्कार, हमने संसार को आस्था का मतलब समझाया, धर्म का रास्ता बताया, पर उसी मंदिर में दलित को जाने से रोककर हमने उसे अछूत बताया। हमें गर्व है हमारी संस्कृति पर, जहां हमने नालंदा जैसे सरस्वती का मंदिर बनाया, लेकिन शिक्षा पर सबका अधिकार बराबर कहाँ है? जात के नाम पे हमने एक तबके को अनपढ़ और कमज़ोर बनाया। हम, हमने औरतों को देवी और दुर्गा का रूप बताया, जात के नाम पे इन देवियों के बीच फ़र्क करना फिर हमें किसने सिखाया?
वाह
क्या हम सब बहरे हैं?
क्या बात, क्या बात।
क्या हम सब बहरे हैं या बहरे होने का ढोंग कर रहे हैं? अपने घर के लोगों को अपने घर के लोगों ने ही मौन कर रखा है। क्या तुम्हें चीखें नहीं सुनाई देती? कि क्या तुम्हें चीखें नहीं सुनाई देती उन बहनों की जो लटकी मिली थी पेड़ से? पूछें आज ये सवाल उस भगवान से, क्या ये अपाहिज फिर पूजा करते हैं और जाके अपने घरों में? कि अपाहिज फिर जा पूजा करते हैं जाके अपने घरों में, जो इन गरीब बच्चों का जिस्म लूटते हैं होटल के कमरों में? क्या
वाह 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 वाह।
क्या क्या हाथरस का किस्सा भूलने वाली बात है? कि क्या हाथरस का किस्सा भूलने वाली बात है? उस चिता की आग से अभी तक हमारी आंखें लाल है, पर मुझे गर्व है मेरी संस्कृति पर, हजारों साल पुरानी मनु की मनुस्मृति पर, पर मुझे गर्व है मेरी संस्कृति पर, हजारों साल पुरानी मनु की मनुस्मृति पर।
वाह।